हेलो फ्रेंड्स, Bright E-LEARNING के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि अगर मान लो आपका tds कट गया है गेमिंग वगैरह में, ड्रीम इलेवन या किसी भी मान लो ऑनलाइन गेमिंग में अगर आपका tds कट गया है तो उस tds को कैसे रिफंड करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हमने लॉगिन कर रखा है। लॉगिन करने के बाद ई फाइल में जाने के बाद यहाँ पे व्यू फॉर्म 26 एस जो होता है उस पर क्लिक करेंगे। इससे ये होगा कि आपका जितना tds कटा हुआ है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कम्प्लीटली। तो आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। इसके बाद click here to tax credit form 26 AS और यहाँ पे दे रखा है असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करेंगे तो 24-25 और व्यू एज यहाँ पे दे रखा है, व्यू डाउनलोड पे क्लिक करके एक्सपोर्ट एट पीडीएफ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड हो गई। 26 एस हमारा जो था वो यहाँ पे डाउनलोड हो गया। कंप्लीट डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो और देख सकते हो कि किस हेड में और किसने कितना आपका tds काटा है, वो कंप्लीटली डिटेल आपको 26 एस फॉर्म के अंदर यहाँ पे दिख जाएगी। तो यहाँ पे जो सेक्शन है 194 BA जो गेमिंग का है, उस केस में तैंतीस सौ तीस रुपये यहाँ पे कटा हुआ है। इसके लिए रिफंड करने के लिए सबसे पहले आपको फाइल नाउ पे क्लिक करना है और यहाँ पे ऑनलाइन पे क्लिक करना है। सबसे पहले असेसमेंट ईयर सेलेक्ट है 24-25, ऑनलाइन पे क्लिक करके स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है आपको और कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ जो गेमिंग है उसका tds रिफंड करने के लिए ITR 2 file करते हैं, तो यहाँ आपको यहाँ पे ITR 2 file select करना है। प्रोसीड विद ITR 2 क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे लेट गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ रीजन सेलेक्ट करेंगे, अदर करके कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे जनरल इंफॉर्मेशन है, तो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दे रखा है part A general, general information, उस पर टिक करके यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे कुछ डिक्लेरेशन वगैरह दे रखा है, तो यहाँ पे यस नो जो भी आप पे एप्लीकेबल है वो करना है, या स्किप द क्वेश्चन भी आप यहाँ से कर सकते हो। तो हम यस नो करके यहाँ कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद सैलरी एग्जम्पशन का कुछ डिटेल यहाँ पे आ रहा है, तो ये कुछ है नहीं हमारे, इसलिए हम यहाँ पे नो ही रखेंगे सबको। इसके बाद यहाँ पे जन समरी जनरेट हो गई है। समरी जनरेट होने के बाद यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन दे कर दे रखे हैं, जो आपके काम के हैं वो ऑप्शन यहाँ पे फिल करेंगे, बाकी ऑप्शन यहाँ पे फिल नहीं करना है। तो ये काफ़ी सारी टेबल्स यहाँ पे दे रखी है। सबसे पहले जो टेबल दे रखी है वो जनरल इन्फॉर्मेशन वाली दे रखी है।
तो यहाँ पे फर्स्ट जनरल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो भी है वो कम्प्लीटली आपको यहाँ पे दिख जाएगी और आपने कौन सा बैंक यहाँ पे अटैच कर रखा है उसकी डिटेल भी यहाँ पे आ जाएगी। तो हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन हम यहाँ शो कर रहे हैं। आप कॉन्टैक्ट डिटेल, फाइलिंग स्टेटस ये यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। जो भी हो, जो ऑप्शन आप पे एप्लीकेबल हो एप्लीकेबल करना है, एप्लीकेबल नहीं हो एप्लीकेबल नहीं करना है। तो जो जो ऑप्शन यस नो करना है यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और यहाँ पे हमारी जो बैंक डिटेल है वो ऑलरेडी यहाँ पे ऐड है। अगर मान लो फिर भी आप दूसरे बैंक ऐड करना चाहो तो ऐड अनदर पे क्लिक करना है और कंफर्म वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करते हैं, यहाँ कुछ क्वेश्चन से इराइज हो रहे हैं जिसमें रेजिडेंस का पूछ रहा था और कुछ क्वेश्चन थे वो हो गए। तो हमारी जो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन है जनरल वाली वो यहाँ पे ऑलमोस्ट कन्फर्म हो गई है। इसके बाद सैलरी डिटेल जो सेकेंड ऑप्शन है उसमें डिटेल होगी। अगर आपकी कोई सैलरी होगी तो यहाँ पे आपको डिटेल लिखना है, अदरवाइज यहाँ पे कंफर्म करना है। हमारे केस में कोई सैलरी यहाँ पे नहीं है तो हम कंफर्म कर देते हैं। सेकंड टेबल पे हमारी यहाँ पे कंफर्म हो गई। इसके बाद थर्ड टेबल दे रखी है शेड्यूल वन वन टू ए। तो यहाँ पे अगर कुछ ये ऐसा कुछ है आपके पास यहाँ पे जो दे रखा है डिटेल्स वगैरह तो फिल करना है, अदरवाइज कंफर्म करना है। हमारे केस में कुछ नहीं है, हम यहाँ पे कंफर्म करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आती है, नेक्स्ट टेबल जो दे रखी है वो यहाँ पे देखते हैं, schedule income from other sources. और ये टेबल यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है। इसी टेबल के अंदर आपको जो गेमिंग का जितनी इनकम हुई है वो इनकम यहाँ पे लेना है और इनकम के आधार पे जो tds है वो आपको रिफंड होगा। और मैक्सिमम जो गेमिंग पे आपका tds रिफंड होगा वो होगा केवल ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। उससे ज़्यादा आप गेमिंग वाले जो tds कटा हुआ है वो आपको रिफंड नहीं हो पाएगा। तो हम यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन आ रहा है income chargeable for other head, तो इस पर क्लिक करेंगे। वैसे तो देखो यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन वगैरह दे रखे हैं, हेड वगैरह दे रखे हैं। एक बार हम यहाँ पे कंफर्म करते हैं। साइट की प्रॉब्लम की वजह से थोड़ा स्लो चल रहा है, देखते हैं आगे का जो प्रोसेस है वैसे आगे बढ़ता है तो आगे का प्रोसेस यहाँ पे चेक करेंगे। अगेन हम यहाँ पे इन शेड्यूल अदर सोर्सेज पे क्लिक कर दिए और यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आ रहा है income chargeable at specific rate, और यहाँ ऐड वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेचर ऑफ इनकम यहाँ पे दे रखा है, वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है कि आपकी कौन सी इनकम है। तो हम यहाँ पे nature of winning from lotteries यहाँ पे दे रखा है income by winning from online gaming, तो हम ऑनलाइन गेमिंग जो सेक्शन वन वन फाइव BBJ जो है वो लेंगे। और हमारी जो इनकम हुई है जिस पे tds डिडक्ट हुआ है, tds का अमाउंट नहीं लिखना, tds जिस अमाउंट पे कटा है वो अमाउंट यहाँ पे लेंगे। तो हमारा जो अमाउंट है ग्यारह हज़ार एक सौ रुपये जो है वो यहाँ पे लिख देंगे, जिस पे हमारा तीन हज़ार तीन सौ तीस रुपये tds कटा है। तो यहाँ पे टोटल अमाउंट लिखना है। टोटल अमाउंट लिखने के बाद यहाँ ऐड वाले टैब पे क्लिक कर देंगे।
ऐड वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो इनकम है हमारी वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी और आगे का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे चेक करते हैं। लोडिंग का प्रोसेस चल रहा है हमारा। इसके बाद नेचर ऑफ इनकम यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लिए थे। Add gross income chargeable tax of normal rate अगर कुछ हो तो यहाँ पे है, अदर इनकम सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंट्री रीजन यहाँ से सेलेक्ट करेंगे इंडिया। तो ये करके हम कंफर्म कर दिए। इसके बाद नेक्स्ट शेड्यूल आता है, शेड्यूल CYLA। इसमें हमारी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, नॉर्मली आपकी भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, तो आपको यहाँ पे कंफर्म करना है। बाकी अगर कुछ डिटेल्स हो तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो इसको रीड करते हुए। तो हमारे केस में कोई डिटेल नहीं है इसलिए हम यहाँ पे कंफर्म कर देंगे। तो ये वाली टेबल भी हमारी यहाँ पे हो गई कंफर्म। नेक्स्ट जो आता है वो यहाँ पे हम देखेंगे, और भी काफ़ी टेबल दे रखे लेकिन ये भी ये टेबल कोई काम की नहीं है। अब नेक्स्ट आता है part B T I. Part B T I में यहाँ पे समराइज डिटेल आ जाएगी, जिसमें सैलरी आ रही है, इनकम फ्रॉम हाउस property आ गई, capital gain, income from other sources. Salary कोई इनकम नहीं है, हाउस property की हमें कोई इनकम नहीं है, Capital gain में नहीं है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज हमारी जो थी गेमिंग की इनकम वो यहाँ पे हमने लिख दी है। टोटल हेड वाइज इनकम यहाँ पे कंप्लीटली टोटल होके जो इनकम है वो यहाँ पे शो हो गई। आप अगेन यहाँ से चेक करके आपको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद इनकम डिटेल जो है आपकी कंफर्म यहाँ पे सेव्ड हो गई है। इसके बाद टैक्स पेड वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे टैक्स पेड वाले टैब पे क्लिक करने के बाद हमारा जो tds है वो यहाँ पे एडजस्ट होके शो कर दिया गया है। जो आपको रिफंडेबल tds होगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा आपका। तो tds टैक्स डिडक्टेड है सोर्स, यहाँ पे हमारा जो tds है वो यहाँ पे अमाउंट शो हो गया है। अमाउंट को चेक करके अगेन यहाँ कंफर्म वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करने के बाद आगे की जो प्रोसेस है वो यहाँ पे रनिंग चल रही है, लोडिंग यहाँ पे प्रोसेसिंग चल रही है। और लास्ट में पार्ट बी टी टी आई जो यहाँ पे दे रखा है वो कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लाइबिलिटी जो भी है वो यहाँ पे कम्प्लीटली शो हो जाएगा। आपका कितना tds कटा है, आपका कितना tds रिफंड होगा, वो डिटेल यहाँ पे कम्प्लीटली आ जाएगी। वो डिटेल आपको यहाँ पे अगेन चेक करना है। लोडिंग का जो प्रोसेस है वो चल रहा है थोड़ा साइड स्लो की वजह से। तो हमारे यहाँ पे हमने सबमिट कर दिया, लास्ट में सेव कर दिया। यहाँ पे वैलिडेशन में कुछ एरर बता रहा है, अगर आपका वैलिडेशन में कुछ एरर बता है तो नीचे एरर का ऑप्शन आता है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वहाँ पे रेड मार्क आ जाएगा, वहाँ से आपको देख के उस एरर को सही करना है। तो हमने यहाँ पे एरर सब कुछ सही कर लिया है। ये बात इसके बाद ई वेरीफाई नाउ पे क्लिक कर देंगे।
ई वेरीफाई करने के लिए आपके पास आधार ओटीपी से कर सकते हैं, बैंक वगैरह से कर सकते हैं, डीएससी से कर सकते हैं। तो नॉर्मल जो रहता है वो आधार ओटीपी रहता है। यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे I would like to Aadhaar OTP first option जो दे रखा है उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ओटीपी सेंड करेंगे। ओटीपी सेंड करने के बाद जैसे ओटीपी मिलेगा ओटीपी सबमिट करके यहाँ पे आगे का प्रोसेस करेंगे। ओटीपी हमने यहाँ पे भेज दिया है। ओटीपी जो भी दे रखा है वो ओटीपी यहाँ पे फिल करेंगे। ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे वैलिडेट वाले टैब पे क्लिक करते हैं। वैलिडेट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ कंफर्मेशन सबमिशन ऑफ रिटर्न आ गया। यहाँ पे आपको कंफर्म करना है और लास्ट में यहाँ सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर दोगे आपकी जो रिटर्न है वो फाइनली सक्सेसफुली सबमिट हो गई। You have successfully filed verify your return यहाँ पे आ गया है और डाउनलोड रिसिप्ट यहाँ दे रखा है। डाउनलोड रिसिप्ट पे क्लिक करके आप यहाँ से डाउनलोड जो रिसिप्ट है आपकी, जो आपने आईटीआर फाइल की है, वो रिसिप्ट यहाँ से डाउनलोड करना है, क्योंकि आगे अगर मान लो आपको टीडीएस का ट्रैक करना हो तो इसकी सहायता लेनी है। वैसे नॉर्मली भी आप ट्रैक कर सकते हो, लेकिन इसकी सहायता से भी आप ट्रैक कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारी जो आईटीआर है कम्प्लीटली फाइल हो गई। कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, bye bye.